Hello everyone, this is Professor M H और आज इस वीडियो में हम लोग चेक करने वाले हैं, we will see in this video secret reserve. तो Secret Reserve क्या होता है वो आज हम इस वीडियो में चेक करेंगे कि Secret Reserve कैसे क्रिएट किया जाता है, क्यों क्रिएट किया जाता है और उसके Effects क्या हैं। अगर आपने मेरा लास्ट वीडियो देखा होगा that talks about window dressing. Window dressing हम लोग क्यों करते हैं वो मैंने, और कैसे करते हैं, क्यों किया जाता है, उसका इफेक्ट क्या है, that we saw in the last lecture. तो वो हम लोग ने देखा था। इसका exactly opposite is Secret Reserve. तो जो Secret Reserve होता है वो एग्जैक्टली अपोजिट होता है किसका, किसका होता है? विंडो ड्रेसिंग का होता है। आई बात समझ में? यस और नो? तो अगर कोई आपसे पूछे कि what do you mean by Secret Reserve, तो it is nothing but, it is nothing but, it is nothing but opposite of window dressing. तो जब भी जब भी आप विंडो ड्रेसिंग करते हो उसको अगर आप उल्टा कर दोगे तो that is Secret Reserve. अब हम लोग इसका एप्लीकेशन देखते हैं, इसका एक्चुअल मीनिंग देखते हैं कि क्या होता है। तो Secret Reserve नाम से पता चल रहा है, सीक्रेट, आप कुछ हाइड कर रहे हो। रिजर्व, रिजर्व आपको पता है कि प्रॉफिट को कहा जाता है, तो आप प्रॉफिट को हाइड कर रहे हो, राइट? तो जब आप प्रॉफिट को हाइड कर रहे हो, सीक्रेट रख रहे हो, उसको छुपा रहे हो, that is called Secret Reserve. तो इसका जो बेसिक मीनिंग यहाँ पे दिया है Secret Reserve का, तो ये reserves are part of profit. वही मैंने अभी आपको कहा कि रिजर्व क्या होता है, ये प्रॉफिट का पार्ट होता है, which is created by a person for future use. तो अभी आप जॉब कर रहे हो, जॉब कर रहे हो, आप सैलरी कमा रहे हो 50,000, तो आप पूरा स्पेंड नहीं करोगे ना। 50,000 में 20,000 स्पेंड करोगे, बाकी क्या करोगे आप, सेव करोगे। यस, सेव करोगे। अब सेव करने के बाद उसको क्यों सेव कर रहे हो, आप फ्यूचर में यूज कर पाओ। तो रिजर्व जो होता है वो पार्ट ऑफ प्रॉफिट होता है, उसको आप फ्यूचर यूज के लिए क्या करते हो, क्रिएट करके रखते हो साइड में। आई बात समझ में? यस और नो? समझा कि नहीं समझा? ठीक है। अब ये तो रिजर्व का मतलब हो गया। अब सीक्रेट मतलब क्या? तो सीक्रेट मतलब समथिंग that is not और must not be known by other people. ये वो चीज होती है, सीक्रेट का मतलब होता है, बोलते हैं ना ये मेरा सीक्रेट है, किसी को बताना नहीं। तो that means something that is not और must not be known by other person, जो दूसरे को पता ना चल सके, that is called secret. तो रिजर्व का मतलब है कि प्रॉफिट, आपने प्रॉफिट को साइड में रखा, फ्यूचर यूज के लिए, that is reserve. लेकिन ये प्रॉफिट को आपने साइड में रख के उसको अगर छुपा दिया, that is called secret reserve. तो Secret Reserve यही होता है, are secretly created, are secretly hide but not shown in the balance sheet. Balance sheet में नहीं दिखाया जाता, उसको सीक्रेटली क्रिएट करके छोड़ दिया जाता है। आई बात समझ में? तो अगर कोई पूछे कि what do you mean by Secret Reserve, तो उसको पहले आपको इलेबोरेट करना है कि रिजर्व जो होता है वो होता है प्रॉफिट का पार्ट जिसको फ्यूचर यूज के लिए यूज, अ, हम लोग यूज, अ, क्रिएट करते हैं, और सीक्रेट होता है जो हम लोग हाइड करते हैं। तो जो प्रॉफिट को हम लोग फ्यूचर यूज के लिए हाइड करके रखते हैं, that is called Secret Reserve. आई बात समझ में? तो सीक्रेटली created और वो बैलेंस शीट में नहीं दिखाया जाता है। नेक्स्ट पार्ट यहाँ पे मैंने अभी बताया, Secret Reserve is nothing but opposite of window dressing, कि जो जो आप काम विंडो ड्रेसिंग में करते हो उसका अपोजिट कर दो तो Secret Reserve होता है। तो विंडो ड्रेसिंग में क्या आप अच्छा अच्छा दिखाते हो, हमारे पास ये है, हमारे पास ये है, हमारे पास गाड़ी है, हमारे पास बंगला है, हमारे पास पैसा है, ये सब है, बैंक बैलेंस है। लेकिन Secret Reserve में आप उसका अपोजिट दिखाते हो, हमारे पास कुछ नहीं है, हमारे पास बैंक बैलेंस नहीं है, हमारे पास प्रॉपर्टी नहीं है, कुछ नहीं है। आई बात समझ में? यस और नो? ठीक है। तो फिर इसके बाद दिया है, in Secret Reserve company show low financial position but in reality it remains in a better position. तो विंडो ड्रेसिंग और Secret Reserve, window dressing में क्या, विंडो नाम से पता चल रहा है आप अच्छा दिखा रहे हो, पिक्चर, पिक्चर अच्छा दिखा रहे हो, दिखा रहे हो कि नहीं दिखा रहे हो, लेकिन आपका पोजीशन थोड़ा लो होता है। Secret Reserve में क्या होता है, आप पोजीशन लो दिखाते हो लेकिन आप कितना बेटर पोजीशन में होते हो। आई बात समझ में? तो this is all about Secret Reserve. तो आपको अगर कोई पूछे what do you mean by Secret Reserve, तो Secret Reserve is nothing but a reserve created secretly, जो फ्यूचर में यूज कर सके लेकिन किसी को पता नहीं है। आई बात समझ में? ये विंडो ड्रेसिंग का क्या होता है, अपोजिट होता है, और इसमें हम लोग फाइनेंशियल पोजीशन को लो दिखाते हैं लेकिन कंपनी एक्चुअल में बेटर पोजीशन पे होती है। आई बात समझ में? यस और नो? समझा कि नहीं समझा? ठीक है, तो ये हो गया। अब ये कैसे क्रिएट किया जाता है वो हम लोग देखेंगे। Why we created, how it is created, that we will see. तो वाई, क्यों क्रिएट किया जाता है Secret Reserve को? Secret Reserve को क्यों क्रिएट किया जाता है? आप प्रॉफिट, बिजनेस में प्रॉफिट रिजर्व कमा रहे, प्रॉफिट कमा रहे, उसको साइड में रखा चलता है, रिजर्व है, उसको छुपा के क्यों रख रहे हो? Why, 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 why Secret Reserves are created? तो पहला, टू हाइड एबनॉर्मल प्रॉफिट। हो सकता है कि कंपनी को कोई साल में एबनॉर्मल प्रॉफिट हो जाए। अब एबनॉर्मल प्रॉफिट का मतलब, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आपकी एक फार्मा कंपनी है, एबनॉर्मल प्रॉफिट का मैं मतलब आपको बता देता हूँ। अब आपकी क्या है, फार्मा कंपनी है। फार्मा कंपनी आप पैरासीटामोल बनाते हो जो बुखार के लिए यूज होती है, राइट। आप पैरासीटामोल नाम सुना होगा। अब पैरासीटामोल नॉर्मल उसका सेल्स होता है पूरे साल में 100 करोड़ एग्जाम्पल के तौर पे, लेकिन ड्यूरिंग this Covid period जो आपका में पूरा साल और 2021 पूरा कोविड में गया, उसके अंदर इसका प्रो-, मतलब सेल ज़्यादा हो गया। तो ड्यूरिंग दिस टू पीरियड इनका 100 करोड़ नहीं 1000 करोड़ का मतलब प्रॉफिट हुआ। ठीक है, अब आपको पता है कि हर साल, अभी देखो आप देख सकते हो कोविड का situation now it is normal, लेकिन कभी-कभी बीच-बीच में वो कुछ नया-नया वेरिएंट आ जाता है जिसकी वजह से थोड़ा सा पैनिक हो जाते हैं और लोग फिर वापस, अ, मेडिसिन खरीदना स्टार्ट करते हैं, हैंड सैनिटाइजर खरीदना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये जो ड्यू टू सम फैक्टर आपका सेल्स इंक्रीज हो जाता है, तो उससे जो प्रॉफिट हुआ दैट इज एबनॉर्मल प्रॉफिट। अब ये जो एबनॉर्मल प्रॉफिट है, ये प्रॉफिट अब आगे चल के कोविड रहने वाला नहीं है, ये तो नॉर्मल हम लोग को इसके साथ ही जीना है। तो पैरासीटामोल का जो भी सेल होगा वो नॉर्मल सेल होगा, 100-200 करोड़, इससे ज्यादा नहीं। लेकिन ड्यूरिंग that Covid period 2020 के अंदर उसका, अ, सेल कितना हुआ, 1000 करोड़, जिससे प्रॉफिट कितना हो गया उसको कुछ ज्यादा हुआ रहेगा, जो भी प्रॉफिट हुआ रहेगा। तो वो एबनॉर्मल प्रॉफिट को हाइड करने के लिए कि ये फ्यूचर में आएगा नहीं, इतना सेल्स होगा नहीं, नॉर्मल सेल ही होगा। आई बात समझ में? तो एबनॉर्मल प्रॉफिट को हाइड करने के लिए Secret Reserve creat किया जाता है कि भाई अभी मत दिखाओ क्योंकि कंपनी में फ्यूचर में इतना सेल्स नहीं होने वाला है, ये तो एबनॉर्मली हो गया, कोविड आ गया, अब वो पता नहीं कब आएगा या कौन दूसरी बीमारी आएगी, वी डोंट नो। तो ये हो गया पहला। दूसरा, मिसलीड द कॉम्पिटिटर। कॉम्पिटिटर बोला है, इन्वेस्टर नहीं। कॉम्पिटिटर क्या? दो कंपनी है, जैसे अभी आप कोई भी दो कंपनी ले लो जो ऑयल, अ, ऑयल या कोई भी, अ, सर्विस इंडस्ट्री में है, तो आप कॉम्पिटिटर को मिसलीड करने के लिए कि भाई हमारे पास पैसा नहीं है, हम देखो कितने कंगाल हो गए, तो आप कॉम्पिटिटर को मिसलीड करने के लिए अपनी पोजीशन को ऐसे दिखाते हैं। तो क्या होता है, जब कॉम्पिटिटर को आप मिसलीड करते हो कि हमारे पास अभी कुछ नहीं है, तो वो थोड़ा लीनियंट हो जाता है, वो अपनी प्रैक्टिस जो कंपटीशन रहता है तो उसको करने के लिए वो इतना ज़्यादा प्रो-, मतलब, अ, स्टेप्स नहीं लेता। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे जब कंपटीशन होता है तो कॉम्पिटिटर क्या होता है, कुछ भी करता है कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए, बराबर है। अब कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए दोनों, दोनों जो भी कंपटीशन में होंगे दोनों अपना अपना एडवर्टाइज करेंगे। एडवर्टाइज करने के लिए वो नए नए सेलिब्रिटी को बुलाएँगे, एडवर्टाइज कैंपेन करेंगे, सेल्स प्रमोशन करेंगे। लेकिन जैसे ही कॉम्पिटिटर को पता चला अरे भाई ये तो कंगाल है, तो सीक्रेटली रिजर्व क्रिएट करके दिखा, दिखा रहा है पोजीशन अपना लो, तो बोला ये तो पोजीशन में ही लो है, तो ये मेरे कंपटीशन में क्या करेगी, तो वो अपना एडवर्टाइज कम कर देता है, राइट। तो मिसलीड करते हैं कंपनी वाले Secret Reserve करके कॉम्पिटिटर को कि हमारी पोजीशन अच्छी नहीं है, तो वो भी फिर इतना ज़्यादा आगे नहीं आते और इन लोग भी अपना नीचे नीचे अपना सेल्स कर पाते हैं। आई होप आपको समझ में आया पॉइंट। यस, तो mislead the competitor. Next, use excess fund for personal purpose. हो सकता है कि उन्होंने जो ये सीक्रेटली रिजर्व क्रिएट किया है वो पर्सनल पर्पस के लिए यूज कर पाए, किसी को बताए नहीं और अपने ही पर्पस के लिए कुछ, अ, बंगलो खरीद ले या मतलब एनी पर, पर्सनल पर्पसेस। तो पर्सनल पर्पस के लिए भी यूज किया जाता है, क्रिएट किया जाता है Secret Reserve.
आई बात समझ में? फिर दिया है टू मीट फ्यूचर ऑब्लिगेशन। हो सकता है कि अभी जो प्रॉफिट हुआ है फ्यूचर में इतना प्रॉफिट ना हो, तो फ्यूचर में कुछ अगर अनएक्सपेक्टेड, अ, कंटिंजेंट लायबिलिटी आ गई तो उसको कैसे हैंडल करेंगे? तो उसको हैंडल करने के लिए हम लोग सीक्रेटली क्या करते हैं, रिजर्व क्रिएट करते हैं। तो फ्यूचर में कुछ भी एक्सपेंस आएगा, लायबिलिटी आएगा, तो we will, uh, handle it. Next, to maintain future dividend. भाई अभी फ्यूचर, अभी सेल्स ज़्यादा हुआ कितना, 100 करोड़ का, तो डिविडेंड दे देते हैं, लेकिन यही डिविडेंड आप नेक्स्ट ईयर दे पाओगे क्या? नहीं। तो इतना डिविडेंड दो जो हर साल आप मेंटेन कर पाओ। तो फ्यूचर में डिविडेंड को मेंटेन करने के लिए भी क्या किया जाता है, सीक्रेटली रिजर्व क्रिएट किया जाता है। फिर बोला है set of future losses. Future में अगर कुछ लॉस हुआ, राइट, फ्यूचर में अगर आपको लॉस हुआ, जैसे यहाँ पे एबनॉर्मल प्रॉफिट हो गया, तो हो सकता है फ्यूचर में लॉस भी हो जाए, तो प्रॉफिट हो गया तो उसको हाइड करो ना, बाद में ये जो लॉस होएगा उसको आप हैंडल कर पाओगे। तो फ्यूचर लॉस को सेटअप करने के लिए भी आप क्रिएट करते हो। तो ये तो वाई हो गया, why we created secret reserve. अब हम लोग देखेंगे how it is created. अब हाउ, तो आपको याद रहना चाहिए जो मैं विंडो ड्रेसिंग में आपको कराया था उसका अपोजिट लिखना है। तो दो तरीके से होगा, एसेट को अंडर स्टेट करो मतलब कम दिखाओ, और विंडो ड्रेसिंग में एसेट को क्या करना पड़ता था, अभी यहाँ पे क्या है, एसेट को डाउन दिखाओ, लेकिन विंडो ड्रेसिंग में क्या होता था, अप दिखाओ। आई बात समझ में? ये अपोजिट हो जाता है। सेम वे में लायबिलिटी है तो लायबिलिटी को ओवर स्टेट करो, लेकिन विंडो ड्रेसिंग में क्या होता था, उसको डाउन करो। अब ये कैसा देखो, सीक्रेटली रिजर्व है, तो आप रिजर्व कैसे क्रिएट करोगे, छुपा छुपा के ना। अभी आप लोग का फ्रेंड सर्कल है, फ्रेंड सर्कल अभी मेरे पास पैसा है तो मैं बोलूँगा अरे मेरे पास पैसा वैसा कुछ नहीं है, तो मैं अपने एसेट को, अपने कैश को कम दिखाऊँगा, तो वो पैसा मैं अपना फ्यूचर में यूज कर पाऊँगा ना। अभी फ्रेंड से पार्टी ले लूँगा और बोलूँगा मेरे पास पैसा नहीं है, आई बात समझ में? तो मैं सीक्रेटली रिजर्व क्रिएट कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ? तो एसेट को कम दिखाओ, एसेट को क्या होगा, कम दिखाओ, और लायबिलिटी को क्या होगा, ज्यादा दिखाओ, एक्सेस में दिखाओ, तो Secret Reserve creat होगा। आई बात समझ में? एक्सपेंस दिखाओ, मैं बोलूँगा यार मेरे पास 100 रुपये है लेकिन मेरे को खर्चा लगने वाला है तो मैं अभी खर्चा नहीं कर पाऊँगा, तो आप वो अपने आप का रिजर्व क्रिएट कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो? तो एसेट को कम दिखाने का, लायबिलिटी को ज्यादा दिखाने का, इस तरीके से Secret Reserve किया, क्रिएट किया जाता है। इसका जो एक्सप्लेनेशन है अंडर स्टेटमेंट एसेट को कैसे किया जाता है, वो विंडो ड्रेसिंग का एग्जैक्टली सेम है, तो एक बार गो थ्रू कर लेते हैं। हम लोग एसेट को रिकॉर्ड करेंगे लो कॉस्ट पे, एसेट 100 रुपये का है तो 80 रुपये में दिखाएँगे। आई बात समझ में? उधर विंडो ड्रेसिंग में हाई कॉस्ट पे रहेगा। तो यही एक्सप्लेनेशन वहाँ का उठा उठा के आप लोग अपोजिट लिख सकते हैं, तो आपका पूरा थ्योरी लिखने का कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। फिर प्रोविजन ऑफ मोर, तो ये याद रखना जहाँ मोर लो आ रहा है उसका अपोजिट विंडो ड्रेसिंग में लिखना है, और विंडो ड्रेसिंग का अगर याद हो गया तो यहाँ पे उसका अपोजिट लिखना है। तो डेप्रिसिएशन ज्यादा दिखाओ, Under valuation of closing stock दिखाओ तो वहाँ पे ओवर वैल्यूएशन आएगा, ठीक है, अंडर वैल्यूएशन दिखाओ। फिर आएगा राइटिंग ऑफ इंटेंजिबल, वहाँ पे राइट ऑफ मत करो, यहाँ पे राइट ऑफ कर दो इंटेंजिबल एसेट जो भी है। Provision of excess bad debt दिखाओ, वहाँ पे कम बैड डेट दिखाओ, यहाँ पे ज़्यादा दिखाओ कि भाई पैसा नहीं आने वाला है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग ओवर अंडर स्टेट करेंगे एसेट को। तो जितने एसेट होंगे एसेट को लो कॉस्ट पे दिखाएँगे, डेप्रिसिएशन ज़्यादा चार्ज करेंगे, क्लोजिंग स्टॉक को कम पे दिखाएँगे, इंटेंजिबल को हटा देंगे और बैड डेट ज़्यादा दिखाएँगे। उस तरीके से हम लोग के एसेट क्या होंगे, कम, अ, अंडर स्टेट होंगे। सेम वे में लायबिलिटी कैसे दिखाने का, तो ज़्यादा दिखाओ, हायर अमाउंट पे रिकॉर्ड करो। फिर क्या बोला है, फिक्टिशियस लायबिलिटी दिखाओ कि भाई ये लायबिलिटी है नहीं, पे करना है, मिस्टर एक्स को दस हज़ार पे करना है, लेकिन ऐसा तो कुछ है ही नहीं, तो फिक्टिशियस लायबिलिटी को दिखाओ, ज़्यादा दिखाओ। Treating contingent liability as actual liability, आपको पता है ये लायबिलिटी होने वाली नहीं है, ये लायबिलिटी, ये खर्चा होने वाला नहीं है, उसको बोलते हैं कंटिजेंट लायबिलिटी, मतलब हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, चांसेस नहीं होने का रहता है। तो कंटिजेंट लायबिलिटी को एक्चुअल दिखाओ, कंटिजेंट लायबिलिटी को एक्चुअल दिखाओ, तो आपका ओवर स्टेट हो जाएगा liability. Showing reserve as a current liability, जो रिजर्व था, रिजर्व मतलब प्रॉफिट होता है ना, तो प्रॉफिट को आप लायबिलिटी दिखाएँगे तो उस हिसाब से भी आपकी ओवर स्टेटमेंट ऑफ लायबिलिटी हो जाएगी। तो जो भी आपके पास रिजर्व है, जैसे मेरे जेब में सौ रुपया पड़ा है, तो आप बोलेंगे अरे सर आपके पास तो सौ रुपया है, मैं बोला अरे यार सौ रुपया किसी को देना है, तो वो आपकी लायबिलिटी हो जाएगी। तो मेरे लिए तो वो रिजर्व हो, वो मुझे ही पता है, लेकिन मैंने सामने वाले को क्या बोल दिया, अरे ये तो मुझे किसी को पे करना है, तो रिजर्व को आप करंट लायबिलिटी ट्रीट करते हो। आई बात समझ में, यस और नो? तो this is all about secret reserve, how, why and meaning देखा, फिर हम लोग ने देखा वाई, हम लोग ने अब देखा हाउ, अब हम लोग देखते हैं कि इसका इफेक्ट क्या होता है। जल्दी जल्दी हो जाएगा। इफेक्ट देखते हैं Secret Reserve का। तो Effects ऑफ Secret Reserve क्या होता है, तो पहला, कंपनी का पोजीशन अच्छा दिखेगा क्या? नहीं। आप पैसा दबा दबा के रखोगे, दिखाओगे नहीं, तो आपका पोजीशन क्या दिखेगा, बैड पोजीशन दिखेगा, ठीक है। Next, suffering to share holder, इससे इफेक्ट किसको आएगा? सबसे बड़ा इफेक्ट शेयर होल्डर को ही आएगा, क्योंकि शेयर होल्डर को डिविडेंड नहीं मिलेगा, राइट। आप पर्सनल यूज के लिए Secret Reserve creat कर दिए तो शेयर होल्डर को क्या प्रॉब्लम आने वाला, वो सफर कर पाएँगे। Next, inefficiency of management, management की इनएफिशिएंसी को आप छुपा सकते हो, राइट। आप Secret Reserve creat कर दिए तो मैनेजमेंट ने कुछ अच्छे से नहीं किया होगा, इसकी वजह से ही तो ये प्रॉब्लम आया रहेगा ना, तो इनएफिशिएंसी ऑफ मैनेजमेंट होगा।
Next, misappropriation of asset. जो एसेट आपने कैश को आपने छुपा छुपा के रखा, अब छुपा हुआ चीज जो होता है उसको कोई भी मिसयूज कर पाएगा, उसको कहीं और गलत जगह पे यूज कर पाएगा। जैसे पर्सनल एक्सपेंस के लिए आप यूज कर पाओ या कुछ पर्सनल, अ, हॉलीडे के लिए यूज कर लो, तो मिस अप्रोप्रिएशन मतलब मिसयूज आप एसेट का कर सकते हो, उसका इफेक्ट ये आ सकता है। फिर नो इंश्योरेंस क्लेम, तो अगर कोई एसेट आपने वो रिजर्व से क्रिएट किया, ठीक है, और वो कुछ उसके अंदर इफेक्ट आया कि आग लग गई या कुछ डिस्ट्रॉयड हो गया, तो आप उसको क्लेम भी नहीं कर पाओगे क्योंकि वो सीक्रेटली क्रिएट हुआ था। ठीक है, मतलब क्या होता है कि जैसे आपने कोई बिल्डिंग था, बिल्डिंग को दिखाया ही नहीं कि ये मेरे नाम की बिल्डिंग है ही नहीं, बराबर है, तो आपने तो दिखा दिया यार मेरे नाम पे बिल्डिंग नहीं है तो भाड़े पे, बराबर है। अब वो बिल्डिंग में आग लग जाती है, ठीक है, डिस्ट्रॉय हो जाती है, तो आप क्लेम कर पाओगे? भाड़े वाली चीज़ का आप क्लेम थोड़ी करोगे, ओनर करेगा। तो आप जैसे ही क्लेम करने जाओगे और सामने वाला बोलेगा भाई ये तो भाड़े पे बताया था आपने, तो आप क्लेम नहीं कर पाओगे, तो ये इफेक्ट आएगा। फिर पेनल्टी एंड प्रोसिक्यूशन, डायरेक्टली आपको पेनल्टी लग जाएगी अगर उन लोग ने फाइंड आउट कर लिया कि भाई आपने ये सब गलत गलत पैसा छुपा छुपा के रखा है, शेयर होल्डर को सफ़र करवाया है, एसेट को मिसयूज़ कराया है, तो आप पे पेनल्टी भी लग जाएगी और आपके ऊपर केसेस भी हो सकते हैं। तो ये कुछ इफेक्ट हैं जो आपको ध्यान में रखना है कि जब आप Secret Reserve creat करते हैं तो ये सब इफेक्ट आपको मिलता है। आई बात समझ में? तो विंडो ड्रेसिंग से थोड़ा सिमिलर है ये, तो वहाँ से आप इसको डिराइव कर सकते हो, वहाँ से आप इसका थ्योरी ले सकते हो और लिख सकते हो। बस ये याद रखना Secret Reserve को कैसे क्रिएट किया जाता है, how, why we created और उसका इफेक्ट। ओके, तो दैट्स ऑल फॉर टुडे। आप लोग इसको एक बार गो थ्रू करिए, कुछ डाउट आएगा तो please comment and please like and subscribe for more videos.